एक रात जब मैं अपने घर वापस लोट रहा था तो रास्ते में काफी ज़्यादा ट्राफिक होने के कारण मैंने सोचा कि क्यों ना सौटकट रास्ते से चला जाए इससे मैं जल्दी घर पहुँँ जाऊंगा लेकिन वो रास्ता जंगल से होते हुए जाता है इसलिए मुझे थोड़ा डर भी लग रहा था लेकिन मैंने अपनी गाड़ी खुमाई और उस जंगल वाले रास्ते से जाने लगा जाते जाते अचानक से मेरी गाड़ी उस जंगल में जाकर रुक जाती है वहाँ सामने एक हवेली नजर आ रही थी मैंने सोचा कि क्यों ना इस हवेली में रात बिता कर सुबह अपने घर वापस लोड़ जाऊंगा लेकिन जैसे ही मैं हवेली के पास पहुँचा वहाँ मुझे जमीन के अंदर से एक हाथ बाहर आता हुआ दिखाई पड़ा और वो हाथ मुझे अपनी ओर बुला रहा था मैं तो काफी ड़ गया, मेरे तो पसीने छूट रहे थे तो मैंने किसी भी तरह हवेली के अंदर पहुँचा तो वहाँ मुझे एक लड़की दिखाई देती है और जैसे ही मैं उसके पास गया तो देखा उसके पैर उल्टे थे और चहरे पे अजीब से निशान भी थे मैं भागता हुआ उस हवेली से बाहर आया तो अचानक मेरी नीम खुली और मुझे लगा ओ ये तो बस एक सपना था फिर अचानक से कोई दर्वाजे पर बेल बजा रहा था तो मैं ड़ते हुए दर्वाजे तक गया और जैसे ही दर्वाजा खोला तो वहाँ वही चुडाल थी जो मुझे उस हवेली में दिखाई दी थी को अचे को अचे को अचे को अचे